हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल yahoo baba पे। ये हमारा php कोड से रिलेटेड 191 tutorial है और इस कोर्स में आप php oop का toString नाम का मेथड सीखने वाले हैं। यहाँ पर देखिए, हमारे पास मान लीजिए एक क्लास है एबीसी और इसका मैंने एक ऑब्जेक्ट भी बना लिया। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं टेस्ट नाम का एक मैंने ऑब्जेक्ट बनाया। अब जैसा कि मैंने आपको पिछली कई वीडियोस में बताया php oops के अंदर कि जब भी हम किसी भी क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाते हैं तो हम उस क्लास की जितनी भी प्रॉपर्टीज हैं उसको बाहर यूज कर सकते हैं, उसकी वैल्यू को गेट कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं या उसके मेथड को कॉल कर सकते हैं। अब मान लीजिए कोई यूजर जो है वो सीधा ही जो टेस्ट नाम का हमारे पास यहाँ पे ऑब्जेक्ट आ रहा है उसको सीधा ही प्रिंट करने की कोशिश करता है एज ए स्ट्रिंग। तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा एक फैटल एरर, क्योंकि हम यहाँ पर किसी भी ऑब्जेक्ट को एज ए स्ट्रिंग प्रिंट नहीं कर सकते। हम उसकी प्रॉपर्टीज को प्रिंट कर सकते हैं, हम उसके मेथड को कॉल कर सकते हैं, मगर हम उसे सीधा से यहाँ पर प्रिंट नहीं कर सकते। तो जो यहाँ पर फैटल एरर आता है वो काफी अनप्रोफेशनल सा लगता है। तो उसको प्रोफेशनलिज्म देने के लिए भी हमारे पास यहाँ पे php oops के अंदर एक मेथड आता है toString. उसको लिखने का तरीका क्या है, उसके लिए हम सबसे पहले लिखेंगे पब्लिक, मतलब कि जो एक्सेस मॉडिफायर है, फंक्शन, फिर दो बार अंडरस्कोर का साइन और फिर toString, और उसके बाद उसके अंदर कोई भी मैसेज को हम रिटर्न करा सकते हैं। ये मैसेज रिटर्न होके जाएगा कहाँ पर, जहां पर भी इसे किसी भी यूजर ने किसी भी ऑब्जेक्ट को प्रिंट किया होगा। जैसे हम यहाँ पे इको कर रहे हैं तो यहीं पर ये मैसेज आ जाएगा और हम इसको इको कर देंगे। अब यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि ये जो मेथड होता है toString, ये अपने आप कॉल कब होता है। देखिए जो ये मेथड है toString, ये तब कॉल होगा जब कोई भी यूजर जो है किसी भी ऑब्जेक्ट को एज ए स्ट्रिंग प्रिंट कराने की कोशिश करेगा, तो ये मेथड अपने आप कॉल हो जाएगा, क्योंकि एक मैजिक मेथड है। तो जितने भी मैजिक मेथड होते हैं वो किसी ना किसी इवेंट पे ही कॉल होते हैं। तो इसका इवेंट यही है कि यूजर जो है वो एक ऑब्जेक्ट को प्रिंट करा रहा है, तो उसी टाइम पे ये इवेंट कॉल हो जाएगा और इसके अंदर हम कोई भी मैसेज यहाँ पे रिटर्न कर सकते हैं या इसके अंदर हम कोई भी काम कर सकते हैं। तो ये शुरू करते हैं प्रैक्टिकल और देखते हैं कि इस मेथड को हम कैसे यूज कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए वेब एडिटर के अंदर मैंने अपनी एक फाइल बना ली है जिसका नाम मैंने रखा है to string hyphen method dot P H P, और इसके अंदर यहाँ पर मैंने एक एबीसी नाम की क्लास भी बनाई है। अब इस क्लास का मैं एक ऑब्जेक्ट भी बना लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैं एक टेस्ट नाम का एक ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ। इस ऑब्जेक्ट को बनाने के बाद मैं इसको प्रिंट करा के दिखाता हूँ आपको। तो देखिए मैं यहाँ पर सीधा ही लिख देता हूँ इको टेस्ट। ये देखिए, तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम किसी भी अगर ऑब्जेक्ट को एज ए स्ट्रिंग यहाँ पर प्रिंट कराने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पर आ जाती है हमारे पास एक एरर। मैं भी आपको चेक कराता हूँ। यहाँ देखिए मैं आया, पेल को रिफ्रेश किया, ये देखिए यहाँ पर एक एरर आ चुकी है, फैटल एरर, जैसे कि मैंने आपको बताया था। यहाँ पर ये क्या कह रहा है, object of a class ABC could not be converted to a string. मतलब कि जो एबीसी नाम का यहाँ पे ऑब्जेक्ट है हम उसे एज ए स्ट्रिंग यहाँ पर प्रिंट नहीं करा सकते। और आप यहाँ पे देख भी रहे होंगे ये मैसेज जो है काफी अनप्रोफेशनल सा लग रहा है। तो इसके लिए हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, हम क्लास के अंदर यहाँ पे एक मेथड बना सकते हैं, मैजिक मेथड toString. तो उसके लिए सबसे पहले मेरे को लिखना है पब्लिक और उसके बाद फंक्शन और उसके बाद दो बार अंडरस्कोर का साइन, क्योंकि एक मैजिक मेथड है, टू स्ट्रिंग। टू स्ट्रिंग में जो एस है वो कैपिटल लेटर में ही रहेगा। ये देखिए, अब इसके अंदर आकर मैं कोई भी स्टेटमेंट को यहाँ पे रिटर्न करा सकता हूँ। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ रिटर्न, क्योंकि हमने यहाँ पर इसे प्रिंट नहीं कराना। बेसिकली हम यहाँ पर जो भी स्टेटमेंट देंगे वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर रिटर्न हो जाएगी, और इसको हम ऑलरेडी यहाँ पर इको कर ही रहे हैं। तो यहाँ पर मैं एक स्टेटमेंट लिख लेता हूँ, can't print object as a string. यहाँ पर क्लास का नेम भी दे देता हूँ, तो उसके लिए सबसे पहले मैं यहाँ लिख देता हूँ ऑफ क्लास, और यहाँ पे मैं क्लास के नेम को प्रिंट कराने के लिए यहाँ पर php का एक फंक्शन आता है, उसका नाम है गेट क्लास। ये फंक्शन हमें क्लास का नेम रिटर्न करता है, तो हमें यहाँ पर यह भी बताना पड़ेगा कि यहाँ पर मैं कौन सी वाली क्लास के अंदर हूँ। तो यहाँ पर मैं इस फंक्शन के अंदर एज ए पैरामीटर एक वेरिएबल पास करने वाला हूँ, डॉलर दिस. ये देखिए, तो अभी मैंने फाइल को यहाँ पे सेव किया और यहाँ कर फाइल को रिफ्रेश। ये देखिए, यहाँ पर अब हमारे सामने कोई भी फैटल एरर नहीं आ रहा, एक प्रॉपर मैसेज दिख रहा है, can't print object as a string of class ABC. यहाँ देखिए क्लास का नेम भी आ गया। तो यही इस फंक्शन का काम होता है जिसका नाम है टू स्ट्रिंग। ये ऑटोमेटिकली कॉल हो जाता है जब भी यूजर जो है वो किसी भी ऑब्जेक्ट को एज ए स्ट्रिंग यहाँ पर प्रिंट कराने की अगर कोशिश करेगा तो ये मेथड अपने आप कॉल हो जाएगा। और इसके अंदर हम कुछ भी कर सकते हैं, जैसे यहाँ पर मैंने एक स्टेटमेंट यहाँ पर रिटर्न कराई है और उसके साथ में यहाँ पे क्लास का नाम भी रिटर्न कराया, तो आप यहाँ पे कुछ भी कर सकते हैं। इसे नेक्स्ट वीडियो में हम करने वाले हैं स्लीप नाम का मैजिक मेथड, तो उस वीडियो को भी देखना मत भूलिए।
होप सो आपको ये हमारा वीडियो tutorial अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए। अगर आप ऐसे ही रेगुलर अपडेट चाहते हैं तो हमारे चैनल yahoo baba को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.